ईंट का जवाब पत्थर से देने आए हो? नहीं, धोखे का जवाब बदले से। आप लोग समझ गए होंगे किस फ़िल्म का डायलॉग है। ये उसी फ़िल्म का डायलॉग है जो अब धुआंधार कलेक्शन कर रही है। ये उसी फ़िल्म का डायलॉग है जो नोट पर नोट छाप रही है। ये उसी फ़िल्म का डायलॉग है जिसने तमाम टॉप Hollywood मूवीज़ को पीछे छोड़ दिया है। ये उसी फ़िल्म का डायलॉग है जिसने अपने पहले वीकेंड 200 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। ये उसी एक्टर की फ़िल्म है जिसे लोग बेहद पसंद करते हैं। हम बात कर रहे हैं Fighter की। Fighter में कौन है? Fighter में hrithik roshan है। hrithik roshan के लिए सिद्धार्थ आनंद का जो साथ है वो एक बार फिर कामयाब रहा है और पठान जैसे धुआंधार ब्लॉकबस्टर तो दे दी सिद्धार्थ आनंद ने। पिछले साल उन्होंने पठान रिलीज की थी और एक बार फिर इसी साल उन्होंने अपनी किस्मत को आजमाया और कहा कि इस बार hrithik roshan को लेकर आते हैं, Fighter बनाते हैं। और Fighter कौन सी? Fighter इंडिया की पहली एरियल एक्शन फ़िल्म। और देखते हैं कि क्या धमाल होता है। धमाल हो गया क्योंकि फ़िल्म में hrithik roshan और deepika padukone थे, पहली बार साथ में नज़र आए और थिएटर्स में इन दोनों की जो फ़िल्म है अब वो धमाल मचा रही है। इंडिया की पहली एयर एक्शन फ़िल्म कही जा रही जो Fighter है वो जनता को बहुत इम्प्रेस कर रही है, मानो कुछ नया देखने को मिला हो। Fighter की जो कंपैरिजन है वो Hollywood फ़िल्म से किया जा रहा था और कहा जा रहा था कि यहाँ पर सेम लेवल की जो वीएफएक्स है उसका यूज़ किया गया है। पहले जब टीज़र देखा था तो ऐसा लग रहा था कि हम वीडियो गेम देख रहे हैं या वीडियो गेम खेल रहे हैं, लेकिन जब एक्चुअल में थिएटर्स में जाकर लाइव वो फील किया तो लोगों का जो इम्प्रेशन था वो बिल्कुल ही बदल गया। और इसका ही कमाल है कि बॉक्स ऑफिस पर अब कलेक्शन पर कलेक्शन हो रही है, वो भी Fighter के नाम। आपको बताया जाए कि Fighter कब रिलीज़ हुई, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आप थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जान लीजिए, क्या पता आपको फिल्म ऐसे सुनने में ही अच्छी लग जाए। Fighter 25 जनवरी को थिएटर्स में रिलीज हुई। शुरुआत से तो उम्मीद की जा रही थी कि आ, बहुत आ, कम कलेक्शन होगा, इतना ज़्यादा कलेक्शन नहीं होगा जितना लोगों में इतना बस देखने को नहीं मिला था, क्योंकि लोगों को इतना दमदार वो ट्रेलर फील नहीं हुआ, लोगों को इतना अच्छा वो टीज़र नहीं लगा, तो उससे उम्मीद जो थी वो कम कलेक्शन की लगाई जा रही थी। लेकिन जब फिल्म को सॉलिड रिव्यूज़ मिले, जनता का पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ मिला, तो फिर कमाई में असर देखने को मिला। शुक्रवार को रिपब्लिक डे की छुट्टी वाले दिन Fighter ने करीब 70% का जंप लिया और ऐसे बड़े जंप के बाद फिल्म ने फिर शनिवार और रविवार को भी जो रफ्तार है वो अपनी बनाए रखी और वीकेंड पे अच्छा खासा कलेक्शन कर लिया। साथ ही साथ आपको ये बताते हैं, पहले वीकेंड में 100 करोड़ पार जो है वो Fighter पहुँच गई है। इंडिया की बात करें ओवरऑल 200 करोड़ पार का कलेक्शन हो गया है। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि ओपनिंग कम हुई थी, ओपनिंग हुई थी कुछ 25 करोड़ रुपए से, लेकिन फिर शनिवार को इकतालीस करोड़ का इसने कलेक्शन कर लिया। रिपब्लिक डे की जो हॉलीडे थी, तब फ़िल्म को बहुत ज़्यादा मदद मिली क्योंकि छुट्टी थी सबकी तो सबने सोचा क्यों ना Fighter देखकर आई जाए। और इतने बड़े दिन के बाद शनिवार को फ़िल्म ने 27 करोड़ कमाए और फिर ये जो फ़िल्म है वो सॉलिड बनी रही। फ़िल्म थर्सडे के दिन रिलीज़ हुई थी। हालाँकि जो फ़िल्म है वो फ्राइडे को रिलीज़ होती हैं ज़्यादातर, लेकिन Fighter को थर्सडे को रिलीज़ किया गया। ओपनिंग कम हुई 25 करोड़ से हुई, लेकिन फिर जब शनिवार का कलेक्शन देखा गया तो इकतालीस करोड़ का पहुँच गया तो बहुत बड़ा जंप आया यहाँ पर और कहीं ना कहीं रिपब्लिक डे की छुट्टी थी तो उसका भी फ़ायदा मिला। अब अगर रविवार की ट्रेड रिपोर्ट्स की माने तो वो कहती है कि Fighter ने चौथे दिन अट्ठाईस से उनतीस करोड़ के बीच में कलेक्शन किया है। फाइनल आंकड़ों की जो लिस्ट है उसका इंतज़ार किया जा रहा है क्योंकि उसमें जो आंकड़े हैं वो ऊपर नीचे हो सकते हैं। ये अभी अनुमान लगाया जा रहा है, ऑफिशियल अभी आने बाकी है। और ऐसे में ये कहा जा रहा है कि अब तक चार दिनों में Fighter का जो नेट कलेक्शन है वो 120 करोड़ से ज़्यादा का हो चुका है। अब यहाँ पर बात यह भी की जा रही है कि ऋतिक के लिए सिद्धार्थ आनंद का जो साथ है वो कामयाब रहा। अब कामयाब कैसे रहा? Fighter के साथ ऋतिक के खाते में सातवीं सौ करोड़ वाली जो फ़िल्म है वो आ गई है। ये फ़िल्म ऋतिक के करियर का दूसरा बेस्ट वीकेंड कलेक्शन लेकर आई है। ऋतिक के करियर में अभी तक सबसे बड़ा जो वीकेंड कलेक्शन था वो वॉर से आया था। टाइगर श्रॉफ के साथ ऋतिक की फ़िल्म आई थी और जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर पहले वीकेंड में ही एक सौ छियासठ करोड़ से ज़्यादा का कलेक्शन कर लिया था। बात की जाए ऋतिक के करियर के बारे में कि कौन सी ऐसी फ़िल्में हैं और क्या Fighter उनकी उससे टॉप में आती है, तो ऋतिक के करियर में वॉर और Fighter के बाद उनकी जो तीसरी टॉप रही है वो ओपनिंग बैंग बैंग के नाम है। कैटरीना कैफ के साथ ऋतिक की बैंग बैंग आई थी जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर धमाल मचा दिया था। बॉक्स ऑफ़िस पर इसने पहले वीकेंड ही चौरानवे करोड़ रुपए कमाए थे। hrithik roshan और डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद का जो साथ है वो बॉक्स ऑफ़िस पर कितना कामयाब रहा है इसका जो प्रूफ है ये वीकेंड कलेक्शन ही बता रही है। अब ये कामयाब इसलिए भी रहा है क्योंकि ऋतिक के करियर की जो तीनों बेस्ट वीकेंड कलेक्शन है वो सिद्धार्थ की ही फ़िल्मों से आई हैं। यानी कि ऋतिक और सिद्धार्थ आनंद का जो साथ है वो काफ़ी सही रहा है, काफ़ी कामयाब रहा है क्योंकि ऋतिक की जितनी भी फ़िल्में जहाँ जो अच्छी गई हैं तो वो सिद्धार्थ आनंद से ही कहीं ना कहीं जुड़ी हुई हैं। Fighter के सामने अब सबसे बड़ा जो टेस्ट है वो सोमवार का है, क्योंकि हफ़्ते का वो जो पहला वीकेंड डे है फ़िल्मों का वो भविष्य बना भी सकता है और बिगाड़ भी सकता है, क्योंकि जो मंडे टेस्ट होता है वो फ़िल्मों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर मंडे को आप पास हो गए तो मतलब you are done, लेकिन अगर आप पास नहीं होते हैं तो आपकी कलेक्शन में गिरावट आता ही है। जिस तरह से Fighter का जो बॉक्स ऑफ़िस ट्रेंड चल रहा है, अगर ये फ़िल्म मंडे को साठ से कम गिरावट के साथ कमाई करती है, यानी कि साठ प्रतिशत से कम की अगर इसमें गिरावट होती है, उसके साथ अगर ये कामयाब हो जाती है कमाई करने में, तो फ़िल्म का जो आगे का सफ़र है वो आराम से कट जाएगा, यानी कि ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर गिरावट का लेवल बहुत ज़्यादा होगा तो यहाँ पर फ़िल्म को दिक्कत हो सकती है और कमाई में भी यहाँ पर थोड़ा सा घाटा देखने को मिलेगा। फ़िलहाल आप लोग में कमेंट करके ये बताइए कि क्या आप लोगों ने Fighter देख ली है और अगर देख ली है तो आपको वो कैसी लगी और कौन सबसे अच्छा लगा। और तमाम ऐसे और जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहे।